जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel neeraj arora classes। मैं हूं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट और आज सर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं स्लैब रेट्स के बारे में। बजट 2020 ने क्या इसके अंदर बदलाव किए हैं, क्या वाकई में 5 लाख तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं है, क्या वाकई में 15 लाख तक की इनकम वालों के मजे आने वाले हैं, ये सारी बातें हम लोग काफी ज्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे और एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा और अपने विचार जो है कॉमेंट बॉक्स में जरूर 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 रखिएगा। एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहूंगा, वीडियो को लाइक करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक टारगेट रखते हैं सर कम से कम 900 लाइक्स का, मुझे पूरी उम्मीद है सर आप लोग मिलकर 900 लाइक्स जो है जल्दी से कंप्लीट कर देंगे। चलिए आइए बात करते हैं सर बजट में क्या-क्या जो है वो बदलाव आए हैं, क्या रेट होते थे पहले और अब जो है क्या रेट होते हैं। राइट, मैं बात करूंगा सर एक नॉर्मल इंडिविजुअल की, यानी कि सर जिसकी एज जो है 60 साल से कम है और जो रेजिडेंट है इंडिया के अंदर। अब जरा बात को ध्यान से सुनिएगा। पहले हमारे पास क्लास स्लैब्स चलते थे, 2.5 लाख तक जो है कोई भी हमारे पर टैक्स नहीं लगता था। 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में जो है 5% का टैक्स होता था, 5 लाख से 10 लाख के बीच में 20% का टैक्स होता था और 10 लाख के ऊपर जो है वो सीधा के सीधा 30% टैक्स जो है आपके ऊपर लगता था। उसके बाद से हमारे ऊपर कुछ सरचार्ज भी था और सरचार्ज के साथ साथ सर सेस भी आता था। सरचार्ज तभी आता था जब आपकी इनकम जो है 50 लाख से ऊपर जाती थी। खैर मैं बात कर रहा हूं सर हमारे मिडिल क्लास लोगों के बारे में, हम जैसे लोगों के बारे में, और सर वहां पे जो है टैक्सेस कैसे लगने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं। अब गवर्नमेंट एक नई स्कीम लेके आई है और उसके अंदर गवर्नमेंट का कहना है कि अगर आपकी 15 लाख तक की इनकम है तो हम आपको कुछ जो है फायदे पहुंचा रहे हैं टैक्स के फॉर्म में। लेकिन यहां पे गवर्नमेंट जो प्रिंसिपल फॉलो किया है वो फॉलो किया है क्विड प्रो क्यो का। अब क्विड प्रो क्यो क्या होता है? Something for something, something in return. तो यहां पे आपको गवर्नमेंट ने टैक्स रेट के नाम पे जो बेनिफिट्स दिए वहां पे सर आपसे जो है लगभग 70 एग्जेम्पशंस और डिडक्शंस के फायदे जो है वापस ले लिए और बना दिया सिस्टम को बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड। अब ये हर इंडिविजुअल को अपने केस में बैठ के देखना पड़ेगा कि कैसे मैं किस चीज के अंदर जाऊं, क्या मैं डिडक्शंस वाला ऑप्शन लूं या फिर मैं सब बिना डिडक्शन के आगे बढ़ूं। ये सारी चीजें जो एक इंडिविजुअल को अपने आप बैठ के जो है कैलकुलेट करनी पड़ेगी। और सैलरीड इंप्लॉय की अगर मैं बात करता हूं तो उसको एज सच कुछ फायदा नहीं होने वाला है। और ये गवर्नमेंट ने सबसे, मैं बोलूंगा कि एक ऐसा काम कर दिया जिससे सर मिडिल क्लास बंदा और ज्यादा कंफ्यूज हो जाएगा। अगर सिंप्लीफिकेशन की बात थी तो कुछ ऐसा करते कि सर एक फ्लैट रेट बना देते सबके लिए एक अमाउंट तक, और वो फ्लैट रेट पर सब लोग जो है टैक्सेस पे करते थे। मुझे लगता है उससे गवर्नमेंट को टैक्सेस भी ज्यादा मिलते और हाँ, आम आदमी के लिए भी सर सिंप्लीफिकेशन जो है अच्छी खासी हो जाती। ऐसा हमने वेल्थ टैक्स में भी होते हुए देखा, बाई चांस अगर आपको वेल्थ टैक्स के बारे में पता है तो। एनीवेज, अब बात करते हैं नए स्लैब रेट्स की। अगर नए स्लैब रेट्स के बारे में आपसे बात करूं तो हमारा जो इनिशियल स्लैब है 0 से 2.5 लाख का, वो वैसे का वैसा ही, वहां पे आपको कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है। 2.5 से 5 लाख तक जो है आपको लगेगा 5% टैक्स। लेकिन यहां पे जो हमारी पुरानी रिबेट होती थी अंडर सेक्शन 87A 12,500 की, वो जैसे पहले मिलती थी वो अभी मिलती रहेगी। लेकिन जो मीडिया हाउसेज आपको ये दिखा रहे हैं कि 5 लाख तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं है, ये ऐसा कहना बिल्कुल गलत होगा। अगर आपकी इनकम में कोई ऐसी इनकम है जिसपे जो है टैक्स रेट ज्यादा है, for example casual income, lottery की इनकम जिसपे टैक्स रेट 30% का लगता है, या फिर कोई ऐसी इनकम है जिसमें सर आपको रिबेट मिलती नहीं है, जिसके टैक्स से आपको रिबेट मिलती नहीं है, जैसे कि सेक्शन 112A की इनकम जो कि आपको होती है लॉन्ग टर्म इक्विटी शेयर्स पे, तो भी आपको जो है पाँच लाख तक की इनकम भी टैक्स देना पड़ सकता है। जी हाँ, आपको पाँच लाख तक की इनकम भी टैक्स देना पड़ सकता है अगर आपके पास कोई स्पेशल रेट की इनकम है जिसमें सर टैक्स जो है साढ़े बारह हज़ार से ज़्यादा बनता है, या फिर आपके पास सर ऐसी इनकम है जिसके टैक्स में से आपको रिबेट जो है वो नहीं मिलती है। तो सबसे पहले मीडिया हाउसेस से ये कहना चाहूंगा, भाई ऐसे ऐसी गलतफहमी मत फैलाओ, क्योंकि इससे जो है ना बहुत सारे डाउट्स बच्चों के मन में और जो आम आदमी होता है, मिडिल क्लास आदमी होता है, उसके मन में जो है भर जाते हैं और फिर सबको यही बातें जो है बताते फिरते हैं। एनीवेज, नेक्स्ट स्लैब पे आते हैं सर। पांच लाख से दस लाख तक पुराने टाइम पे जो है एक फ्लैट रेट होता था बीस परसेंट का, लेकिन अब स्लैब को जो है दो पार्ट्स में तोड़ दिया गया है, पांच लाख से साढ़े सात लाख और साढ़े सात लाख से दस लाख। फिर उसके बाद एक और स्लैब बनाया गया दस लाख से साढ़े बारह लाख और साढ़े बारह लाख ऑनवर्ड्स पंद्रह लाख तक। तो अब ढाई लाख तक तो कोई भी टैक्स नहीं है, ढाई लाख से पांच लाख तक पुराना पांच परसेंट चलेगा। रिबेट का बेनिफिट आप लोग जो है उठा सकते हैं। कुछ केसेस में सर आपकी पांच लाख तक की इनकम पे टैक्सेस जो है जीरो हो सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। अब बात करते हैं सर आगे की। आगे की बात कुछ इस प्रकार है, अगर आपकी इनकम पांच लाख से साढ़े सात लाख के बीच में है तो आपके वो जो टैक्स रेट लगेगा वो लगेगा मात्र दस परसेंट का। पहले आपकी इनकम जो है बीस परसेंट पे टैक्सेबल थी। अगर आपकी इनकम साढ़े सात लाख से दस लाख के बीच में है तो आपके ऊपर जो टैक्स लगने वाला है वो लगने वाला है पंद्रह परसेंट का। और अगर आपकी इनकम अब दस लाख से साढ़े बारह लाख के बीच में है तो आपके ऊपर टैक्स लगेगा बीस परसेंट। साढ़े बारह लाख से लेकर पंद्रह लाख तक की इनकम पे जो है टैक्स लगेगा वो कितना परसेंट, पच्चीस परसेंट। और अगर आपकी इनकम अब पंद्रह लाख से ऊपर निकल जाती है तो आपके ऊपर टैक्स रहेगा थर्टी परसेंट। तो नए स्लैब्स जो है थोड़े से ज्यादा स्लैब्स हो गए हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी है। क्यों? क्योंकि ये एक ऑप्शनल स्कीम है। यस, आपने सही सुना, ये ऑप्शनल स्कीम है। आप चाहे तो इस स्लैब रेट से टैक्स दीजिए या आप चाहे तो पुराने टैक्स रेट से जो है वो स्लैब दीजिए। ऐसा क्यों? गवर्नमेंट ने बोला कि अगर आप पुराने टैक्स रेट से स्लैब देते तो आपको डिडक्शन का बेनिफिट मिलेगा, लेकिन अगर आप नए टैक्स स्लैब रेट से जो है टैक्सेस पे करते हैं तो आपको डिडक्शन और एग्जेम्पशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब देखने वाली बात यह कि कौन कौन सी डिडक्शन और एग्जेम्पशन आपसे छीन ली गई हैं। और मजे की बात, अगर आप एक सैलरीड इंप्लॉयड हैं और आप ये सब कैलकुलेशन करके देखेंगे तो अल्टीमेटली आपको नए टैक्स रेट के हिसाब से होगा बहुत ज्यादा नुकसान। यस, आपको पचास हजार रुपए साल तक का जो है नुकसान हो सकता है। बिलीव मी, आपको पचास हजार रुपए तक साल का नुकसान जो है हो सकता है अगर आप एक सैलरीड इंप्लॉय हैं, आपकी सैलरी जो है पंद्रह लाख रुपए तक जा रही है। तो मैं आपको भी एक एग्जांपल करके दिखाऊंगा कि आप पुराने टैक्स में रहेंगे तो शायद आपको बहुत फायदा होता और नए टैक्स रिजीम में आपको हो सकता है बहुत ज्यादा नुकसान। देखिए, अब यहाँ पे इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल मैटर करने वाला है कि वो कौन सा केस उठाए। मैं बात करने वाला हूं सर जनरल लोगों की, और जनरल लोगों की बात जब हम करेंगे तो हम देखेंगे सर नए टैक्स रिजीम में नुकसान होने वाला है पक्का। पहले इस मुद्दे पे बात कर लेते हैं कि अगर आप लोग नए टैक्स रिजीम में जाते हैं तो आपको कितने नुकसान उठाना पड़ेगा, क्या-क्या चीजें जो आपको छोड़नी पड़ेंगी। सैलरी इंप्लॉय वाले जरा ध्यान से सुने, सैलरी वाले लोग जरा ध्यान से सुने। आपको जो लीव ट्रेवल कंसेशन के नाम पे एग्जेम्पशन मिलती थी, आपको सबसे पहले तो वो एग्जेम्पशन अब नहीं मिलेगी। हाउस रेंट अलाउंस की आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। स्टैंडर्ड डिडक्शन जो आपको मिलती थी पचास हजार रुपए साल की बिना कुछ खर्चा किए, वो आपको अब नहीं मिलेगी। और साथ साथ में, अच्छा नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी मतलब याद रखिएगा ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो पुराने टैक्स रिजीम में जाइए, ये सारी डिडक्शन एग्जेम्पशन क्लेम कीजिए और पुराने टैक्स के हिसाब से, पुराने रेट के हिसाब से आप टैक्स पे कीजिए। लेकिन आप चाहते हैं मैं नए टैक्स नए टैक्स रेट के हिसाब से टैक्स पे करूं तो आपको सब कुछ जो है छोड़ना पड़ेगा। तो जैसे मैंने आपको बताया एचआरए, गया, लीव ट्रेवल कंसेशन का आपकी एग्जेम्पशन गई, आपकी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज की जो आपको डिडक्शन मिलती थी स्टैंडर्ड डिडक्शन अंडर सेक्शन 16 वो गई, एंटरटेनमेंट अलाउंस की आपको एक डिडक्शन मिलती थी, प्रोफेशनल टैक्स पेड की आपको डिडक्शन मिलती थी वो गई, और साथ साथ में यहां पे मिडिल क्लास की कमर तोड़ दी गई। ये पर्टिकुलर डिडक्शन हटा के हाउस प्रॉपर्टी हेड आपको जरूर पता होना चाहिए, अगर आप लोगों ने जो है होम लोन लेके अपना घर खरीदा था, आप लोगों को सर वहां पे इंटरेस्ट की जो है डिडक्शन मिलती थी अंडर सेक्शन 24, जो कि 2 लाख रुपए तक जा सकती थी। अगर हस्बैंड वाइफ ने हस्बैंड वाइफ ने मिलकर घर खरीदा था तो ये डिडक्शन जो है जा सकती थी कितनी, 4 लाख तक। हाँ जी बिल्कुल आपने सही सुना। और ये 4 लाख की डिडक्शन बड़े काम की होती थी। क्यों? क्योंकि जब ये 4 लाख का आपका लॉस बन के आता था तो आप उसको अपनी सैलरी से जो है वो सेट ऑफ कर सकते थे और आप अपने कम टैक्स पे करके जो है फायदा उठा सकते थे। लेकिन अगर आप नए टैक्स रिजीम के हिसाब से टैक्सेस पे करते हैं तो आपको अब यहां पे हाउस प्रॉपर्टी हेड में जो डिडक्शन मिलती थी वो भी अलाउ नहीं होगी। मिडिल क्लास सोच रहा था कि अब बस कमर ही टूटी है, मैं उठ बच जाऊंगा थोड़ा सा, और तभी सर हाथ पैर भी तोड़ने का इंतजाम कर दिया गया, क्योंकि जो सबसे मोस्ट पॉपुलर जो है डिडक्शन होती थी सेक्शन 80C की, वो भी आपको नहीं मिलेगी अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में जा रहे हैं तो। यस, आपने बिल्कुल सही सुना। आप चाहे अपना लाइफ इंश्योरेंस कराएं, चाहे आप बच्चों की ट्यूशन फीस पे करें, चाहे आप हाउस प्रॉपर्टी का प्रिंसिपल अमाउंट पे करें, या और भी बहुत सारे जो वहां पे के अंदर ऑप्शन होते थे जैसे कि ईएलएस वगैरह, जिसमें आपको काफी अच्छा रिटर्न मिलता था, पीपीएफ, सुकन्या समृद्धि स्कीम एटसेट्रा। अब आप कुछ भी करा लीजिए, अगर आपको नए टैक्स रेट के हिसाब से टैक्सेस पे करने हैं तो आपको कोई भी डिडक्शन जो है वो नहीं मिलने वाली है। और इसे कहते हैं सर मुंडाते ही ओले पड़ना। एक बात मैं आपको बता दूं सर, वैसे ही हमारी जो मिडिल क्लास है वो अनअवेयर है इन सारी स्कीम्स के बारे में, इंश्योरेंस के बारे में, पीपीएफ के बारे में, सुकन्या समृद्धि स्कीम के बारे में, कतराते हैं ये सब चीजें कराने से। टर्म इंश्योरेंस आज भी सर इंडिया में बहुत कम लोगों को पता है कि क्या होता है, और वहां पे सर आके गवर्नमेंट ने सर इस तरह का बजट निकाल के जो है एक तरह से पहले से ही डिस्करेज मिडिल क्लास को और ज्यादा डिस्करेज कर दिया। और हम जैसे लोगों के लिए जो फाइनेंशियल अवेयरनेस स्प्रेड करते रहते हैं कि भाई इंश्योरेंस करा लो, टर्म इंश्योरेंस करा लो, एटसेट्रा एटसेट्रा, वहां पे सर हमारे लिए दिक्कतें जो है और ज्यादा पैदा हो गई हैं। एक बात मैं आपको और बताता हूं कि अभी तो कमर टूटी थी, हाथ पैर टूटे थे, फिर लगा एक मिडिल क्लास वाले को चलो भाई सर तो मेरा सही सलामत है, देख तो सकता ही हूं, और तभी सर आया एक और यहां पे रिस्ट्रिक्शन कि अब आप अपना मेडिकल इंश्योरेंस की डिडक्शन जो कि आपको पच्चीस हजार या पचास हजार in case of family plus parents के केस में मिल जाती थी, वो भी आपको छोड़नी पड़ेगी अगर आप नए टैक्स रिजीम में जाना चाहते हैं, राइट। तो साथ ही साथ में और भी जो छुटपुट डिडक्शन थी, जैसे कि आपके डिपेंडेंट डिसेबल आपके पास थे तो आप उनके लिए डिडक्शन क्लेम कर लिया करते थे, वो भी आपको छोड़नी पड़ेगी। तो इन शॉर्ट अगर आप नए टैक्स रिजीम पकड़ते हैं तो आपके हाथ से बहुत सारे बेनिफिट और एग्जेम्पशन जो है वो चले जाते हैं और आपको हो जाता है बहुत सारा नुकसान। हाँ जी, बहुत सारा नुकसान। अब ये मत समझिएगा कि मैं बीजेपी के अगेंस्ट हूं या फिर मैं किसी और के साथ हूं या मैं बीजेपी के साथ हूं। भाई मैं तो भाई एक प्रोफेशनल हूं, मेरा काम है सर आप लोगों तक बातें पहुंचाना, और ये सब मेरे अपने विचार हैं। आप लोग अपने विचार जो है कमेंट बॉक्स में जरूर प्रकट कर सकते हैं, राइट। उल्टी सीधी लैंग्वेज यूज मत कीजिएगा, क्योंकि उससे आप अपने अपना नहीं अपने घर वालों की परवरिश का जो है वो इंट्रोडक्शन दे देते हैं, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं आपके घर वालों के बारे में कुछ कहूँ, क्योंकि पता है ना, परवरिश से बहुत फर्क पड़ता है। यहाँ पे दो पर्टिकुलर डिडक्शन का नाम मैं स्पेसिफिकली और लेना चाहूंगा। एक है सेक्शन 80E, जिसमें आप जब एजुकेशन के लिए लोन लेते थे उसका जब आप इंटरेस्ट पे करते थे विदाउट एनी लिमिट जो आपको डिडक्शन मिल जाती थी। तो अगर कोई भी पेरेंट अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए खुद पढ़ने के लिए कभी कोई लोन लिया करते थे और उसके बाद जो इंटरेस्ट पे करते थे उसकी डिडक्शन यहाँ पे मिल जाती थी सेक्शन 80E के चलते, आपको वो भी छोड़नी पड़ेगी। और एक खास सेक्शन और मैं मेंशन करना चाहूंगा जो कि काफी फेमस था, 80G, यानी कि जब आप किसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूट को डोनेशन देते हैं तो आपको भी फायदा मिलता था कि आपको जो डिडक्शन मिल सकती थी, डिपेंडिंग अपॉन आपने कहां पे डोनेशन दी है उसके हिसाब से आपको सौ परसेंट या पचास परसेंट की जो है डिडक्शन मिल सकती थी, लेकिन आपको जो है वो भी बिल्कुल छोड़नी पड़ जाएगी। तो इतनी सारी चीजें सर जब आप छोड़ेंगे तो आपको सर हो सकता है भयंकर नुकसान, वो नुकसान भी आपको बता देता हूं कि किस किस प्रकार से आप लोग निकाल सकते हैं। खैर इतनी सारी चीजों की डिडक्शन एक आम आदमी तो लेता नहीं है, लेकिन एक आम आदमी सर एटीसी में डेढ़ लाख और मैं बोलूंगा कि भाई एटी डी के अंदर जाके पच्चीस हजार और हाउस प्रॉपर्टी के अंदर जाके दो लाख और कुछ और डिडक्शन हैं वो जरूर लेता था। अब वो नहीं मिलेगी तो उसकी वजह से मैं कैलकुलेट करने बैठा तो मुझे लग रहा था कि लगभग जो है मेरा लाखों में टैक्स बच जाता था। अगर मैं पंद्रह लाख की सैलरी कमाता हूं बाई चांस तो मेरा तीस परसेंट के हिसाब से लाखों में सर टैक्स बच जाता था, वो टैक्स जो है वो नहीं बचेगा। और मैं नेट नेट कैलकुलेशन जब करने पहुंचा तो मुझे ये दिखाई दिया कि भाई कहीं ना कहीं मुझे जो है पचास हजार रुपए का नुकसान हो रहा है नए टैक्स रिजीम में जाके। या तो मैं सारी डिडक्शन छोड़ूं या मैं सर नया टैक्स रिजीम छोड़ूं। अब मैं सर डिडक्शन तो छोड़ूंगा नहीं, क्योंकि हो सकता है मेरे पास बहुत सारी ऐसी पुरानी इंश्योरेंस पॉलिसी हो जो मैं इसी प्लानिंग के साथ लेती कि मैं मुझे डिडक्शन मिल जाए करेगी। मेरे पास बहुत सारी हाउस प्रॉपर्टी हो जिसमें सर मैंने बहुत सारा लोन ले रखा है, बहुत सारी हाउस प्रॉपर्टी ना, लेकिन हाँ बहुत सारे लोन हो सकते हैं जिस हाउस प्रॉपर्टी पे, और मैं सर यही प्लान करता कि मैं डिडक्शन लेके अपना जो है टैक्स बचा लिया करूंगा। अब मुझे अगर वो सब चीजें चलानी है तो भाई मुझे नए टैक्स रिजीम से दूर रहना पड़ेगा, मुझे पुराने टैक्स रिजीम में ही रहना पड़ेगा। अब बात करते हैं सर एक्चुअली में टैक्स पर इंपैक्ट कितना आने वाला है। मैं बेसिक चार डिडक्शन लेके चलूंगा जो कि सर आम आदमी जो है एक सैलरीड पर्सन जो है वो लेता ही लेता था। इनमें से कुछ कुछ डिडक्शन जो है सर सैलरी इंप्लॉय ना लेके हर इंप्लॉय जो हर बंदा जो है वो ले सकता था, जैसे कि हाउस प्रॉपर्टी के लोन की डिडक्शन की अगर बात करूं तो। अब जरा बात को ध्यान से सुनिएगा। फॉर एग्जाम्पल सर मेरी इनकम जो है पंद्रह लाख रुपए तक की होती थी, पंद्रह लाख रुपए तक की अगर मेरी इनकम होती थी तो मेरे पर टैक्स पता है पुराने रिजीम में कितना बनता था, ढाई लाख। लेकिन पूरा ढाई लाख पे नहीं करता था। क्यों नहीं पे करता था? क्योंकि मुझे सर डिडक्शन मिलती थी, हाउस प्रॉपर्टी की दो लाख की डिडक्शन मिलती थी, स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार मिल जाती थी, एटीसी जो है डेढ़ लाख मिल जाती थी और एटीडी जो है पच्चीस हजार मिल जाती थी, यानी चार लाख पच्चीस हजार रुपए जो है उन उस अमाउंट को पे करके मैं जो क्या ले लेता था, डिडक्शन ले लेता। अब इस चार लाख पच्चीस हजार रुपए पे मैं थर्टी परसेंट का टैक्स बचाता था, यानी कि एक लाख सत्ताईस हजार पांच सौ रुपए का जो है मैं टैक्स बचा लेता था। तो ढाई लाख में से अगर मैं इसे माइनस कर दूं तो नेट नेट में एक लाख बाईस हजार पांच सौ रुपए का टैक्स पे किया करता था, एक लाख बाईस हजार पांच सौ का। अब नई स्कीम की अगर बात करता हूं, नए टैक्स रेट्स के हिसाब से अगर मेरी इनकम पंद्रह लाख तक है तो सुन के लगता है कि बहुत बढ़िया, क्योंकि मेरा टैक्स जो है एक लाख पचहत्तर हजार बनेगा। कहने वाले लोग ये कहेंगे कि पहले आपका टैक्स ढाई लाख बनता था कि लेकिन अब अब आपका टैक्स जो एक लाख पचहत्तर हजार बनता है। ऐसा नहीं है, पहले मेरा टैक्स बनता था एक लाख बाईस हजार पांच सौ, क्योंकि मैं अपने टैक्स में से अपनी जो डिडक्शन की वजह से मेरा अमाउंट बचता था वो माइनस कर देता था। अब एक लाख पचहत्तर हजार में से जब मैं माइनस करता हूं एक लाख बाईस हजार पांच सौ, तो नेट नेट मुझे बावन हजार पांच सौ का जो है वो नुकसान हो रहा है। हाँ जी, आपने बिल्कुल सही सुना, नए टैक्स रिजीम में अगर मैं सर एक आम व्यक्ति हूं तो सर मुझे लगभग बावन हजार पांच सौ का जो है नुकसान हो रहा है। अब ये हर किसी के लिए एप्लीकेबल नहीं है। मैंने बोला कि सर इस बार जो टैक्स रेट्स हैं वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करने वाले हैं कि आप क्या करते हैं, आप कौन है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सर एक जेनरिक कैलकुलेशन मैंने आपको करके दिखाई और इससे सर बावन हजार पांच सौ के आसपास का सर नुकसान होता है एक आम हिंदुस्तानी को, राइट। एक बात मैं सर यहाँ पे ना ध्रुव राठी के लिए भी बोलना चाहूंगा। ध्रुव राठी साहब, आपकी मेरी एक बार बात हुई थी एफआरडीआई पे, F R D I, I hope आपको याद होगा, F D R I, F R D I था, राइट। आप लोग आप बहुत चिल्ला रहे थे ये वो फलाना ढिमाका। आपको मैं एक बात बोलना चाहूंगा ध्रुव राठी साहब, सबसे पहले जब आप किसी पार्टी आप कुछ बोलते हो तो आपको कोई कुछ बोल देता है कि यार आप तो आपके हो, तो आपको बुरा लगता है ना कि आपको कोई बोलता है आप अरविंद केजरीवाल के साथ क्यों। मैंने जब वीडियो बनाई आपने बोल दिया मैं बीजेपी का साथ दे रहा हूं। भाई मैं बीजेपी का कभी साथ नहीं देता, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का साथ नहीं देता। और आज जो मैंने अभी तक सुनी है, मैं कंफर्म नहीं कर पा रहा हूं इस बात को, मैंने अभी तक जो सुनी है वो एक लाख बढ़ा के पांच लाख कर दी गई है। अगर आप में सर दम है तो प्लीज पे वीडियो बनाइएगा और एक बार तारीफ जरूर कीजिएगा सरकार की इस बात को लेकर, क्योंकि वो लिमिट सब पिछले कई सालों से एक लाख तक चलती हुई आ रही थी, आज वो लिमिट जो है वो पांच लाख कर दी गई है, राइट। एक सिंपल सा लॉजिक मैं आप लोगों को बताता हूं भाई, अगर कोई अच्छा काम होता है उसकी तारीफ करो, कोई बुरा काम करता है उसकी बुराई करो, एज सिंपल एज दैट. और यहां पे आप अगर आप आप ध्रुव राठी साहब, मैं आपके ऊपर थोड़ा सा समय लगा रहा हूं इसलिए क्योंकि जो भी आपके अगेंस्ट कुछ बोलता है, चाहे वो लॉजिकल भी हो, आप बोल देते हो कि ये प्रोपेगेंडा चला रहा है। कैसा प्रोपेगेंडा साहब? जो बात सही है उसको सही बोलो, जो बात गलत है उसे गलत बोलो, राइट। चलिए सर, ये सब मेरे विचार थे सारे के सारे जो मैं रखना चाहता था आपके सामने, किस बात को लेके, आपके नए income tax rates को लेके। अगर मुझसे कोई गलती हुई हो सर इस वीडियो में तो माफ कर दीजिएगा, क्योंकि अभी नई नई चीजें हैं, मैं आपके पास अपडेटेड चीजें भी पहुंचाने की कोशिश करूंगा टाइम टू टाइम। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में एक बार अपने जरूर विचार रखिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद।